हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और मैं आपको एक और बताना चाहता हूं कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के सारे बुक्स एंड ई बुक्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो उसको लेने के लिए क्या करना है, आपको सिंपल डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को आप फिलअप करें, फिर जो हमारी टीम है वो आपसे कांटेक्ट करेंगी। तो ये जो बुक्स अवेलेबल है ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा because ये डिफरेंट सेगमेंट्स में कैटेगराइज्ड है। लाइक आपका सैंपल पेपर बुक्स हो गए, आपके एमसीक्यू बुक्स हो गए, ऐसे डिफरेंट कैटेगरीज में आपको यहां पर बुक्स मिलेंगे, है ना। तो आप सिंपल फॉर्म फिलअप करें, बाकी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेंगी। चलें तो आज की वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number 9, that is ray optics and optical instrument. उसका एक बहुत ही छोटा सा but important topic, that is power of lens. Power of lens. तो power of lens का मतलब क्या, ठीक है? क्या तुम लोग ये समझ रहे हो कि लेंस कितना ताकतवर है? तो मेरी बात को सुनना, यहां पर पावर का मतलब थोड़ा सा अलग है। देखो तुम ये बताओ, जो लेंस है वो क्या करता है? वो रेस को या तो कन्वर्ज करेगा या फिर वो डाइवर्ज करेगा, ठीक है। मतलब अगर कॉन्वेक्स लेंस है तो वो रेस को कन्वर्ज करेगा और अगर अगर कॉन्केव लेंस है तो रेस को डाइवर्ज करेगा। तो अगर हम बात कर रहे हैं power of lens की, तो हम ये बात करेंगे it is the ability of a lens to converge और diverge the rays of light, ठीक है। ध्यान देना, यहां पर डेफिनेशन मैंने लिखा हुआ है, power of lens is defined as the ability, ability of the lens to converge or diverge a beam of light falling on the lens, ठीक है। मतलब मैंने ये कहा कि आपके पास मान लो एक कॉन्वेक्स लेंस है, आपके पास दो कॉन्वेक्स लेंस है, मान लो एक कॉन्वेक्स लेंस ऐसा है वो रेस को आराम से कन्वर्ज कर रहा है, वहीं अगर आपके पास एक और कॉन्वेक्स लेंस है उसने जल्दी कन्वर्ज कर दिया उसको, ठीक है, मतलब उसने ऐसे कन्वर्ज कर दिया। मतलब आप ये देखो किसका पावर ज्यादा है, किसमें कन्वर्जिंग की एबिलिटी अच्छी है, तो दूसरा जो बताया मैंने जिसने पहले ही कन्वर्ज कर दिया उसकी एबिलिटी अच्छी है ना, हाँ है ना। मतलब मैंने क्या बोला कि power of lens is simple the ability of a lens to converge और diverge the rays of light और the beam of light which is falling on a lens, है कि नहीं? आ रही है बात समझ में? तो ये होता है आपका simple power of lens. Clear है? ठीक है। नाउ अब हम बात करते हैं कि अगर मुझे किसी लेंस का पावर निकालना है तो उसको कैसे निकालेंगे। तो सिंपल हम कहते हैं कि power is the reciprocal of focal length, तो P is equal to one by F, है ना। लेकिन ये फॉर्मूला कब यूज करोगे? जब आपका फोकल लेंथ मीटर में होगा।
ठीक है, तो अगर आपके पास फोकल लेंथ मीटर में है या सेंटीमीटर में है तो मीटर में कन्वर्ट कर लो, देन आप पावर निकालने के लिए फॉर्मूला कौन सा यूज करोगे, P equal to one by F, है कि नहीं। लेकिन अगर आप चाहते हो कि नहीं हम तो सेंटीमीटर में ही रखेंगे, तो उन लोगों के लिए फॉर्मूला कौन सा है, P equal to hundred by F. यहां पर आप फोकल लेंथ क्या रखोगे, सेंटीमीटर में रखोगे। Is it clear? ठीक है, तो पावर कैलकुलेट करने का ये सिंपल दो फॉर्मूले हैं। Is it clear? Now अब ये जो पावर है इसकी एसआई यूनिट आप जानते हो होता है डायोप्टर, जिसको डिनोट करते हैं कैपिटल डी से, है ना। तो ये हो गया आपका सिंपल पावर का डेफिनेशन एंड उसका फॉर्मूला। अब मेरी बात को सुनना, देखो पावर जो है वो रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ होता है, मतलब जो साइन फोकल लेंथ का होगा वही साइन पावर का होगा। तो आप जानते हो ना कि जो कन्वर्जिंग लेंस होता है कॉन्वेक्स, उसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है तो उसका पावर भी पॉजिटिव रहेगा, और जो डाइवर्जिंग लेंस होता है कॉन्केव, ठीक है, उसका फोकल लेंथ नेगेटिव होता है तो उसका पावर भी नेगेटिव होगा। मतलब जैसा साइन फोकल लेंथ का वैसा साइन पावर का, है ना। तो वही बात मैंने यहां लिखी हुई है, for converging lens power is positive and for diverging lens power is negative. Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल इंट्रोडक्शन ऑफ पावर। तो पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर हम कुछ और बात करेंगे इस पावर के ऊपर, ठीक है। चलें अब देखें यहां पर ध्यान से कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस। तो मेरी बात को सुनना ध्यान से, अगर आपके पास दो या दो से ज्यादा लेंसेज हैं और उनको अगर आपने कांटेक्ट में रखा एक दूसरे के, ठीक है, तो उस कंबाइंड लेंस का जो फोकल लेंथ होगा वो कैसे निकालते हैं, तो मेरी बात को सुनना, the reciprocal of combined focal length is equal to the sum of reciprocal of individual focal length. तो यहां पर देखो, when two or more thin lenses of focal length f1, f2 and so on are held in contact with each other, then the focal length F of the combination is given by 1 upon F. ये F क्या है? Combined focal length is equal to 1 upon F1 plus 1 upon F2 plus 1 upon F3 and so on. ठीक है, तो चार लेंसेज हैं तो 1 upon F4 तक, है कि नहीं? ठीक है, तो ये हो गया आपका सिंपल कंबाइंड फोकल लेंथ निकालने का फॉर्मूला। सिंपल रेसिप्रोकल का सम कर दो तो मिल जाएगा आपको कंबाइंड लेंस के रेसिप्रोकल, मतलब कंबाइंड लेंस की फोकल लेंथ का रेसिप्रोकल मिल जाएगा आपको। क्लियर है ये चीज? नाउ अब अगर मैं बोलूं वन अपॉन एफ, जानते हो ना क्या होता है? पावर। ठीक है, तो वन अपॉन एफ ये आपका कंबाइंड फोकल लेंथ है, तो वन अपॉन एफ क्या हो जाएगा? Combined power, this combined power. तो कंबाइंड पावर को लिख सकते हैं ना P1 plus P2 plus P3 and so on.
मतलब अगर दो या दो से ज्यादा लेंसेज अगर एक दूसरे के कांटेक्ट में रखे हुए हैं तो वहां पर जो कंबाइंड पावर होगा वो इंडिविजुअल पावर के अल्जेब्रिक सम के बराबर होते हैं, है कि नहीं? जैसे मान लो मैंने कहा आपसे कि एक आपके पास कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है, यहां पर एक आपका कॉन्केव लेंस है, ठीक है, तो आप देखो ध्यान से यहां पर इसका मान लो पावर है, सपोज करना P1 is equal to आपका 2 डायोप्टर और इसका पावर है मान लो कि P2 equal to minus three dioptre. तो आप बताओ नेट पावर कितना होगा? सिंपल अल्जेब्रिक सम, ये 2 और ये minus three, that is equal to minus one dioptre. मतलब इनका जो कॉम्बिनेशन है उसका नेट पावर कितना आया? माइनस वन डायोप्टर आया। और माइनस वन डायोप्टर आया, इसका मतलब ये जो कंबाइंड लेंस है उसका बिहेवियर कॉन्केव जैसा होगा, क्योंकि उसका पावर नेगेटिव है ना। तो नेगेटिव पावर मतलब जो नेट पावर का साइन आएगा, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग हम उस कंबाइंड लेंस का बिहेवियर बताएंगे कि अगर कंबाइंड लेंस का पावर पॉजिटिव आएगा तो हम बोलेंगे उसका बिहेवियर जो है वो कन्वर्जिंग जैसा होगा, और अगर कंबाइंड लेंस का पावर नेगेटिव आएगा, ठीक है, तो उसका बिहेवियर डाइवर्जिंग जैसा होगा। Is it clear? ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका सिंपल कंबाइंड मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस का पावर या फोकल लेंथ निकालने का फॉर्मूला। क्लियर है? ठीक है, तो एक काम करें, इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर हम कुछ और बात करेंगे यहां पर पावर में। चलें अब देखें यहां पर नेक्स्ट, यहां पर देखो एक पॉइंट है, क्या पॉइंट है? If the lenses of focal length f1 and f2 are separated by finite distance d, the focal length f of the equivalent lens is given by। देखो पिछले वाले में लेंस कैसे कंबाइन था, बिल्कुल दोनों को चिपका के रखा हुआ था, मतलब जितने भी लेंसेज है ना वो बिल्कुल कांटेक्ट में थे बेसिकली। लेकिन अगर मान लो दो लेंस, ठीक है, एक पर्टिकुलर इन एक फाइनाइट डिस्टेंस पे रखे हुए हैं, मतलब उनके बीच में एक सेपरेशन है, और वो सेपरेशन कितना बोला यहां पर, डी। तो अगर कोई दो लेंस एक पर्टिकुलर फाइनाइट डिस्टेंस पर सेपरेटेड हैं तो उनका कंबाइंड फोकल लेंथ कितना होगा, ठीक है। मतलब मैंने ये कहा आपसे कि मान लो ये कॉन्वेक्स है और ये कॉन्केव है, ठीक है, इनके बीच में एक सेपरेशन है डी, ठीक है, इनके बीच में सेपरेशन है डी, और इसका फोकल लेंथ F1, इसका फोकल लेंथ F2, तो इसका कंबाइंड फोकल लेंथ कितना होगा? तो उसके लिए फॉर्मूला होता है one upon combined focal length is equal to one upon F one plus one upon F two minus D upon F one into F two. ठीक है, ये फॉर्मूला होता है जिससे आप कंबाइंड फोकल लेंथ निकाल सकते हो जब दो लेंस एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे सेपरेटेड हैं तो। क्लियर है? वहीं पर देखो इसको मैंने पावर में कन्वर्ट कर दिया, तो one upon net focal length is net power This is P1, 1 upon F1 is P1, 1 upon F2 is P2 and minus D, ये देखो 1 upon F1 is P1, 1 upon F2 is P2, तो D P1 P2। तो ये हो जाएगा आपका कंबाइंड पावर निकालने का फॉर्मूला अगर दो लेंस एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पर सेपरेटेड हैं तो। Is it clear? ठीक है, तो ये कहानी थी आपकी पूरी power of lens की, है ना। तो पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, यहां पर अपना खत्म होता है power of lens. अब जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें हम बात करेंगे ये जो हमने पूरा रिफ्रैक्शन पढ़ा, ठीक है, रिफ्रैक्शन थ्रू हम लोगों ने प्लेन सरफेस पढ़े, ठीक है, रिफ्रैक्शन थ्रू हम लोगों ने पढ़ा आपका स्फेरिकल सरफेस मतलब कर्व्ड सरफेस, फिर हमने देखा लेंस। तो ये पूरा जो अभी तक हमने रिफ्रैक्शन पढ़ा है इसके ऊपर हम लोग अब नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चंस देखने वाले हैं कि कैसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, वहां पर पता चलेगा कि कैसे क्वेश्चंस वहां पर मिलते हैं, ठीक है। चलो, तो ऐसी वीडियो को देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल magnet brains डॉट कॉम पे जाएं या फिर जो Magnet Brains का यूट्यूब चैनल है वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्स मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपने एक दो टॉपिक पढ़ लिया तो कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहां पर सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बिल्कुल फ्री अवेलेबल है, है ना। तो बस अंत में ही कहूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और अगर आपको इस वीडियो से कोई नॉलेज मिला हो तो आप इसको लाइक जरूर करें, और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फायदा मिल पाए। Thank you.